हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे तीन ऐसे रूल्स की जो ऑप्शन बायर्स की बहुत ही ज्यादा हेल्प करने वाले हैं और आपके काफी सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। अगर इस वीडियो के बाद भी आपको लगे कि कोई ऐसा सवाल है जो पेंडिंग रह गया, आपका कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि हमारे नेक्स्ट कोर्स की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आपको DEMO Session ज्वाइन करना है तो उसका लिंक, रजिस्ट्रेशन लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हर DEMO Session में क्या होगा, हम आप अपने अकाउंट की लाइव परफॉर्मेंस दिखाएंगे आपको, प्लस इंट्रोडक्शन होगी सेशन के बारे में, एंड प्लस आपको दो प्राइस एक्शन के टॉपिक भी समझाए जाएंगे। तो अगर आपको DEMO Session ज्वाइन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से रजिस्टर कर सकते हैं अपने आप को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला रूल है option premium फॉर बायर्स। अब एज अ बायर हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि कौन सा option premium बाय करें। और जनरली मैंने देखा है कि जो न्यू ट्रेडर्स होते हैं वो क्या करते हैं, five, ten, twenty, thirty rupees वाले प्रीमियम बाय कर लेते हैं। तो मैं मार्केट में एक ऑप्शन सेलर भी हूँ और मैं और भी सेलर्स को जानता हूँ, तो मैंने देखा है कि जो ऑप्शन सेलर्स होते हैं वो इन प्रीमियम्स को सेल करते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो प्रीमियम्स हैं ये स्ट्राइक प्राइस से ऑलमोस्ट अराउंड सात सौ आठ सौ पॉइंट दूर होंगे। तो अगर मार्केट ज्यादा मूव नहीं करेगी, हंड्रेड टू हंड्रेड पॉइंट्स ही मूव करेगी, तब भी यहाँ पे अच्छे से प्रीमियम डिके होगा। It means अगर आप option buying की बात करें तो आपका प्रॉफिट तब होगा अगर मार्केट एक शार्प मूव देगी चार सौ पाँच सौ पॉइंट्स की। और आपको पता है कि ऐसी मूव कभी कभी आती है, आउट ऑफ टेन टाइम्स एक बार आएगी। तो जब एक बार वो मूव आएगी तो आप क्या कितना होल्ड कर सकते हो। मान लीजिए ट्वेंटी वाली ऑप्शन है तो आप इसको सिक्सटी पे काट दोगे, सेवेंटी, एटी पे काट दोगे, लेकिन जो नाइन टाइम्स वो आप ट्वेंटी ट्वेंटी करके उसको दे दोगे मार्केट को, तो अल्टीमेटली आप लॉस में ही रहने वाले हो। तो एज अ ऑप्शन बायर आप इन ऑप्शंस को बाय करना बंद कर दीजिए। अब क्वेश्चन आता है कि कौन से स्ट्राइक प्राइस को बाय करें। तो अगर आप ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना चाहते तो आप क्या कर सकते हैं कि वो स्ट्राइक प्राइस option premium को बाय कीजिए जो between hundred to two hundred है। तो मैं हंड्रेड टू टू हंड्रेड ही क्यों कह रहा हूं, क्योंकि हंड्रेड प्रीमियम एक ऐसा प्रीमियम है जिसमें ज्यादा प्रीमियम डिके नहीं होगा, इसकी वॉलेटिलिटी अच्छी होगी। मतलब अगर आपने मार्केट को सही प्रेडिक्ट किया है तो इसमें आपको प्रॉफिट मिलेगा। और टू हंड्रेड से ज्यादा क्यों नहीं, मान लीजिए आपने फाइव हंड्रेड वाली ऑप्शन ले ली, तो अगर फाइव हंड्रेड उसका प्रीमियम है तो आपका स्टॉप लॉस भी उतना बड़ा ही होगा। मान लीजिए ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस है तो twenty percent of five hundred means hundred point का स्टॉप लॉस। अगर आपने एक लॉट भी लिया है तो भी आपका रिस्क होगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज। तो ये कुछ ज्यादा हो जाता है स्मॉल ट्रेडर्स के लिए। तो hundred to two hundred points का एक प्रीमियम ऐसा प्रीमियम है जिसपे आप इजीली ट्रेड कर सकते हो और अगर आप सही होंगे तो आपको प्रॉफिट भी मिलेगा। अब अगर मैं स्टॉप लॉस की बात करूं, मान लीजिए आपने एक प्रीमियम बाय किया वन फिफ्टी का, तो वन फिफ्टी के प्रीमियम पे अगर आप स्टॉप लॉस लगाएंगे दस से पंद्रह पॉइंट का, तो मैक्सिमम चांसेस हैं कि मार्केट आएगी आपका स्टॉप लॉस हिट करेगी और उसके बाद ऊपर चली जाएगी। तो आपका स्टॉप लॉस जनरली जो मैंने एक्सपीरियंस किया है, आपका स्टॉप लॉस ऐसे प्रीमियम के ऊपर रहना चाहिए nearly around fifteen to twenty percent. तो fifteen to twenty percent means आपका stop loss near to thirty points होना चाहिए। अब थर्टी पॉइंट का अगर आप इसको स्टॉप लॉस देते हो तो आप कहीं जाके मान सकते हो कि ये ऑप्शन आपका स्टॉप लॉस हिट करके नहीं जाएगी और आपको प्रॉफिट देगी। तो डेफिनेटली अगर आप थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस ले रहे हो तो आपका टारगेट होना चाहिए sixty to ninety points minimum. या तो आप सिक्सटी पॉइंट का टारगेट रखो या फिर नाइंटी का, या फिर उससे ज्यादा, that depend upon the situation. कभी कभी मार्केट में शार्प मूव्स होती हैं, बड़ी मूव्स होती हैं, और कभी कभी मार्केट में न्यूट्रल मूव्स होते हैं, वो that depends upon the situation. हाँ, आप एक कंडीशन है कि आपका एंट्री पॉइंट परफेक्ट होना चाहिए। तो ये आपका एक फर्स्ट रूल है कि एज अ ऑप्शन बायर आप इन ऑप्शन प्राइसेस को बाय करना बंद कीजिए, because these options are good for selling not for buying. तो आप हंड्रेड में टू टू हंड्रेड में से कोई भी एक नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके अराउंड की ऑप्शन बाय कर सकते हैं। मान लीजिए वन फिफ्टी सेलेक्ट कर लिया तो आप one forty eight, one fifty, one fifty two इस ऑप्शन को बाय कर सकते हैं किसी भी दिन, चाहे वो फ्राइडे है, चाहे वो मंडे है, ट्यूसडे है, वेडनेसडे है, थर्सडे। तो this is the first rule that will protect you from premium decay and जो आपकी प्रॉफिट लेने में हेल्प करेगा। तो चलिए अब बात करते हैं हम सेकंड रूल की कि क्या सेकंड रूल है वो ऑप्शन बायर्स का। तो रूल नंबर टू क्या है, stop using the option chart for trading. अब मैंने कुछ ट्रेडर्स ऐसे देखे, मान लीजिए आप थर्टी सिक्स थाउजेंड की कॉल बाय कर रहे हैं तो वो थर्टी सिक्स थाउजेंड की कॉल का चार्ट देखना शुरू कर देते हैं, उसकी कैंडल्स, उसका वॉल्यूम देख के ट्रेडिंग करते हैं। बट वहां पे आपको कहीं ना कहीं आपको लैग रहेगा और आपका लॉस भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि जो ऑप्शन का चार्ट है वो एक ऐसा चार्ट है जिसमें टाइम डिके भी है, अल्टीमेटली वो ऑप्शन जीरो होने वाली है एक्सपायरी तक। तो वो चार्ट कभी भी आपको सही एनालिसिस करके नहीं देगा। अगर आपको चार्ट देखना है तो आपको क्या देखना पड़ेगा, स्पॉट का चार्ट देखना पड़ेगा। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल देके बताता हूँ। तो ये जैसे मान लीजिए ये nifty की फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड की कॉल है। अगर आपको इस कॉल को बाय करना है, आपको लगता है मार्केट बुलिश है, तो आप इस चार्ट की कैंडल्स या वॉल्यूम को कंसीडर करके प्लीज बाइंग मत कीजिए, आपको स्पॉट का चार्ट ही देखना पड़ेगा। सेकंड चीज, मान लीजिए इसमें एक रेजिस्टेंस है, let's suppose this is the resistance level two fifty, और आपने यहाँ पे बाइंग की, आपको लगता है कि इस रेजिस्टेंस तक मार्केट आएगी, लेकिन एग्जैक्टली इस रेजिस्टेंस तक मार्केट नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि जब तक मार्केट ऊपर जाएगी टू फिफ्टी के आसपास आएगी, तब तक उसमें टाइम डिके भी आ जाएगा। तो हो सकता है मार्केट टू फोर्टी तक आए, टू फोर्टी फाइव तक आए, टू फोर्टी थ्री तक आए, लेकिन टू फिफ्टी तक एग्जैक्टली नहीं आने वाली। तो प्लीज ऑप्शंस के चार्ट को यूज करना बंद कर दीजिए, आपको स्पॉट का चार्ट ही यूज करना पड़ेगा, वही आपको सही एनालिसिस करेगा क्योंकि उसमें कोई टाइम डिके नहीं है। So this is the second rule that will help you out in option trading. तो चलिए अब बात करते हैं थर्ड रूल की।
The third point is don't hold buying position too frequently, overnight buying position. मैं ओवरनाइट बाइंग पोजीशन की बात कर रहा हूँ, तो overnight too frequently don't buy it and hold it. क्यों? क्योंकि हाँ, मैंने माना कि मार्केट में बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी है, मार्केट कभी गैप अप गैप डाउन खुल जाती है, fine, that is good. But आप अगर डेली सोच के जाएंगे कि हाँ आज भी मैं होल्ड कर लेता हूँ, कल भी होल्ड कर लेता हूँ, तो आपको समझना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं जो थीटा डिके है वो आपके अगेंस्ट है, जो टाइम डिके है वो आपके अगेंस्ट है। अगर आप एक ऑप्शन को होल्ड करके जा रहे हो, मान लीजिए आपने फ्राइडे को कोई ऑप्शन होल्ड की, लेकिन मंडे को उस ऑप्शन का प्राइस वो नहीं होगा। चलिए मैं आपको चार्ट के ऊपर दिखाता हूँ कि क्या फर्क पड़ता है उससे। तो मान लीजिए आपको लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगी और आपने फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड वाली कॉल बाय की, आपने ओवरनाइट बाइंग कर ली फ्राइडे को, तो इसका प्रीमियम है वन सिक्सटी सिक्स। अगर आप देखेंगे इसमें थीटा डिके है fourteen points, this is approximate number, exactly नहीं होता। तो दो दिन की छुट्टियां हैं, it means Monday को जब मार्केट खुलेगी, अगर मार्केट फ्लैट खुली, कोई वॉलेटिलिटी ना आई, तो this premium will decrease by nearly around twenty to thirty points. तो अगर मार्केट ऊपर भी जाएगी, मान लीजिए फिफ्टी पॉइंट ऊपर चलेगी, तब कहीं जाके आपका टोटल पैसे पूरे होंगे पहले, और जब एट फिफ्टी से ऊपर जाएगी तब कहीं जाके आपको प्रॉफिट होगा। तो ये समझ के चलिए, जब आप ओवरनाइट पोजीशन बाय करते हैं तो उसमें थीटा डिके भी होगा और आपको समझना पड़ेगा कि वो थीटा डिके आपके अगेंस्ट है। तो इसीलिए आप रेयरली बाय कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको लगता है कि मार्केट एक इंपॉर्टेंट लेवल के पास है, जैसे अगर लास्ट टाइम की बात करूं जब market fifteen thousand six seven hundred आई थी तो वो एक वीकली सपोर्ट थी। हाँ, वहां पे अगर मार्केट है तो वहां पे आप बाइंग करके ओवरनाइट होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि वहां से एक बाउंस आने के चांस है, that is good point. But daily buying करना एंड होल्ड करना, that is not sensible. So ये तीन रूल्स थे जो आपकी काफी ज्यादा हेल्प करेंगे ऑप्शन बाइंग में और आपको कहीं ना कहीं लॉस से बचाएंगे। तो अगर आपको लगता है कि अभी भी कोई ऐसा पॉइंट है जो आपको पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। We will try to make another video, या फिर आपके कमेंट का रिप्लाई कर देंगे। So thank you everyone, thank you so much for joining me. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी कोई भी आने वाले अपडेट मिस ना हो। Thank you, bye bye.